मैं आप सब के साथ हूँ मैंने पहले भी कहा है आप लोगों से कि मैं हर उस शक्स के साथ हूँ जो जीवन में काम्याब बनना चाहता है दोस्तों मैं काम्याबी का पागल हूँ, दिवाना हूँ मैं दिन रात मेहनद करता हूँ, दिन रात मैं कभी ठकता नहीं हूँ, कभी नहीं जानते हैं क्यों? क्योंकि मैं महबबद करता हूँ काम्याबी से दोस्तों मैंने अपने जिन्दगे में बहुत कस देए बहुत बहुत दुख देखें मैंने भी इसलिए मैं नहीं चाहता जो दुख्य मैंने देखे हैं दूसरे लोग भी देखे मैं अपनी जिन्दगी में बहुत सबल हुआ हूँ बहुत लोगों ने मेरा मज़ाग बुड़ाया लोगों ने कहा यह निकमा है मूर के है पागल है यहाँ तक कि मुझ पर मेरे पिदा जी भी विश्वास करना चोड़ दिये थे जो सामने बेड़े इन्हें भी लगता था मैं जिन्दगी में कुछ नहीं कर पाऊंगा क्यों? क्योंकि मैं हमेशा असफल रहता था मैं काम्याभी पाता था फिर असफल हो जाता था दिन रात मेहनत करता था दिन रात मैंने जिन्दगी में कभी कोई बुरा अएब नहीं किया मैंने जिन्दगी में कभी किसी को तोका नहीं दिया कभी किसी किसे बेहिमानी नहीं करी फिर भी ना जाने क्यों मैं हारता रहा हारता रहो परिश्रम करता सबलता की बुलंदी तक पहुँचता फिर जमीन परागिरता और लोग मेरा मज़ाक उड़ाने लगते लोग कहते यह कुछ नहीं कर पाएगा दोस्तो मैं मुंबई में रहता था कभी अपने घर पे नहीं बोलता था कि मैं फुट पाथ पर सोता हूँ कुटों के साथ जहां गली के कुटे सोते थे काम नहीं होता था काम की तलाज में भटकता था काम नहीं मिलता था काम्याब होना चाहता था काम्याब मगर काम्याब ही मुझे नहीं मिल रही थी मैं हासफल इंसान की तरह जिंदगी पिताय चारा था मैं दुनिया को बताना चाहता था कि मैं नालायक नहीं हूँ अभी कुछ कर सकता हूँ मगर मेरे किस मोच मरी साथ नहीं दे रही थी मैं हारे जा रहा था बोज़ बन गया था धर्दी के ऊपर बोज़ दोस्तों आज मैं काम्याब हूँ तो लोग कहते हैं किस्मत वाला है यहे किस्मत वाला मैं किस्मत वाला नहीं मैंने मेहनद की है अपनी जिल्दकी में बहुत दिन रात मेहनद करी है मैंने दोस्तों मैंने इनी हाथों से दूसरों के घर में बगतन दोए है कुली का काम किया है, मैंने पेटियां उठाई है, रस्ते पर फुट पाद पर मुवफुलियां बेची है, काम्याभी पाने के लिए, मैं बहुत गरीब हुआ करता था, बहुत लाचार, बीखार, दुनिया मुझे नारायक समझती थी, तुनिया मुझे पढ़ने का शौक था, सुभा से लेकर शाम तक जब भी कोई किताम मिलती, पढ़ने बैठ जाता, लोग बोलती बागल है, बागल, किताबी पढ़कर क्या होगा, पढ़ने का शौक था, क्या करता, पढ़ता रहता था, सफल लोगों की कहानियां, कि वो भी या सफल थे, असफलताओं का सफर तै करते करते, एक दिन वो सफल बनी, मेरा विश्वास चकता था उनको पढ़ने के बाद, मुझे भी विश्वास था, एक ना एक दिन मैं भी कामियाब बनूँगा, इसलिए दिन रात महनत करता था, हाज, मैं उन लोहों को देखता हूँ, जो जीवन में कामियाब नहीं है, मैं उनका साथ ही बनना चाहता हूँ, उनका दोस्त, मैं उन लोहों को कामियाबी दिलाना चाहता हूँ, जो लोग कामियाबी नहीं पा रही है, मेहनत करने की बावजूद, जिने दुनिया नालायक कहत है जिनका लोग मजाग उड़ाती हैं मैं उनका साथी बनना चाहता हूँ साथी है मैं उन्हें सफलता दिलाना चाहता हूँ दोस्तों यह हम लेश जो है कई देवे मुझे फोन करता है कदै सर मैं आपके पास आना चाहता हूँ यह आसम में रहता है सर मुझे बताएं मैं कैसे सफलता पाओं और यह आसम रहता है मैं इसके पास चाह नहीं सकता और नहीं जाना में से अपने पास बुला सकता हूँ मगर आज मैं आप सब के सामने आज मैं सोरिया सिन्हा वादा करता हूँ वादा कि मैं इस आमलेश को कामयाब बनाऊंगा मैं इसका साथ दूँगा मैं देखिएगा बहुत चल्द आपके सामने यही आमलेश आएगा एक कामयाब इंसान बन कर